बोल्ट की तरफ से और एक टी डब्ल्यू एस हमारे पास आ चुका है, इसका नाम है boult audio airbass soulpods. मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है box boult audio airbass soul pods का। यहाँ पे जो है मैंने इसे ओपन कर लिया था देखने के लिए कि कौन सा प्रोडक्ट आया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है इसका बिल, इसको रखता हूँ मैं साइड में। ये जो है मुझे 2500 का मिल गया था। अभी जो है ये आपको 3000 रुपये का मिलेगा फ्लिपकार्ट पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिग बिलियन डे स्पेशल यहाँ पे दिया गया है, सोल पॉड्स लिखा गया है, विकी कौशल का यहाँ पे फोटो है, नीचे की तरफ कुछ फीचर्स लिखे हैं, पीछे की तरफ भी कुछ फीचर्स लिखे हैं। जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। बॉक्स ओपन करें सबसे पहले जो आपको देखने को मिलेगा कुछ डॉक्यूमेंटेशन जो हमारे कोई काम का नहीं है, इसको रखते हैं साइड में। साथ में आपको कुछ एक्सेसरीज देखने को मिलेंगी। एक्सेसरीज में यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिए गए हैं। साथ में जो है आपको एक यूएसबी टाइप सी का केबल दिया गया है जो कि यहाँ पे वाइट कलर का दिया है, क्योंकि मैंने यहाँ पे वाइट कलर का बाई किया है। तो ओवरऑल इन सारी चीज़ों को रखते हैं साइड में और देखते हैं अभी बड्स की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है boult audio airbass soulpods, काफ़ी अच्छे कलर में है। यहाँ पे जो है वाइट कलर का मैंने बाय किया है, काफ़ी ऐसा पर्ल सा फिनिशिंग दिया है, ऊपर की तरफ मैट फिनिशिंग है। ओवरऑल जो है यहाँ पे boult audio लिखा हुआ है ऊपर, और केस जो है उसका साइज़ बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हाथ में कितना ज़्यादा बड़ा लग रहा है देखने में। साइड में जो आपको एक यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है, पीछे की तरफ कुछ भी नहीं है, नीचे में भी कुछ भी नहीं है। ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। केस ओपन करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया यहाँ पे जो है आपको ईयरबड्स देखने को मिलेंगे। केस थोड़ा सा ज़्यादा ही बल्कि लग रहा है, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है। बर्ड्स भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बल्कि लग रहे हैं, लंबे लग रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा अनयूजुअल सा शेप है। बट ओवरऑल जो है प्रीमियम फील आपको देखने को मिलता है। अभी जो है ये आपको तीन हज़ार रुपये का मिल जाएगा फ्लिपकार्ट पे। तो ओवरऑल तीन हज़ार रुपये के हिसाब से मुझे लग रहा है बिल्ड क्वालिटी सही है। यहाँ पे कनेक्टिविटी की बात करते हैं, यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। जल्दी से इनको फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको सिंपली जो है केस को ओपन करना है और आपको यहाँ पे जो है बड्स को बाहर निकाल लेना है। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा boult audio soul pods के नाम से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है कनेक्ट हो चुका है और आपको जो है बैटरी लेवल देखने को मिल रहा है 84% आउट ऑफ the box. अंदर चलते हैं सेटिंग्स में, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हाई क्वालिटी ऑडियो, इसको कर लेते हैं ऑन, और आपको जो है एएसी का कोडेक दिया गया है इसमें। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे कनेक्टिविटी में काफ़ी बढ़िया रहा। जल्दी से इसको साउंड क्वालिटी को सुनते हैं और बताता हूँ आपको इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। फिटिंग यहाँ पे काफ़ी नॉर्मल सा है, थोड़ा सा और अच्छा होना चाहिए था फिटिंग, बट यार यहाँ पे आप इसे स्टिल जॉगिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने इनमें काफ़ी सारे गाने सुने, मुझे जो इसकी साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बेसी लगी है। यहाँ पे अगर आप इसमें नॉर्मल गाने सुनते हैं, जो अकूस्टिक वाले गाने होते हैं, उसमें जो है हल्का सा सिंगर का आवाज़ जो है वो दब जाता है बेस के नीचे। बट गाइज यहाँ पे जो है बाकी बेस काफ़ी अच्छा दिया गया है, ट्रेबल्स की क्वालिटी अच्छी है, ट्रेबल्स की क्वालिटी थोड़ी सी और अच्छी होनी चाहिए थी। ट्रेबल्स की क्वालिटी जो है वो हल्की सी कम लगी है, थोड़ी सी दबी दबी हुई सी लगी है ट्रेबल्स। बाकी यहाँ पे बेस काफ़ी अच्छा है, सिर्फ और सिर्फ बेस ही यहाँ पे अच्छा देखने को मिलता है। अगर आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेस पसंद है तो आपको जो है यहाँ पे इसकी तरफ जाना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है बहुत ही भर भर के बेस दिया गया है। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी इसकी अच्छी है, बट अगर आपको सिर्फ और सिर्फ बेस पसंद है तभी आप इसको बाय करना। वहीं पर मैं बात करूँ इसके एएनसी की, तो गाइस इसमें जो है एएनसी मोड जो है काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। इसमें आपका अगर एसी का आवाज़ हो गया, जैसे फैन का आवाज़ हो गया, या फिर आपके आजू बाजू अगर कोई बैठा है नॉर्मली आवाज़ में बात कर रहा है तो गाइस आपको जो है उनका आवाज़ सुनाई नहीं देगा। बट अगर आपके सामने कोई खड़े होकर चिल्ला देता है तो वो आपको यहाँ पे सुनाई देगा। बाकी अगर आप यहाँ पे इसके ANC को ऑन करके गाना अगर चालू कर देते हैं तो आपको जो है कुछ भी सुनाई नहीं देगा। ओवरऑल यहाँ पे ANC काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है तीन हज़ार रुपये में। वहीं पे अगर इसके एम्बियंट मोड की बात करूँ तो एम्बियंट मोड उतना कुछ खास नहीं है। एम्बियंट मोड में जो है जो बाहर की आवाज़ होते हैं वो कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे एम्पलीफाई और ज़्यादा ही यहाँ पे जो है कुछ रोबोटिक से साउंड आता है। अगर आप यहाँ पे एम्बियंट मोड ऑन करके रखते हैं और कोई सामने अगर आपके बात करता है तो गाइस यहाँ पे आपको जो है काफ़ी ज़्यादा रोबोटिक साउंड सुनाई देगा। ओवरऑल जो है एम्बियंट मोड उतना अच्छा नहीं है, बट नॉइस कैंसिलेशन काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। अगर आप नॉइस कैंसिलेशन ऑन करके गाने सुनते हैं तो आपको यहाँ पे बेस में थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, बेस हल्का सा कम हो जाएगा। वहीं पे यहाँ पे जो है वॉल्यूम भी हल्का सा कम हो जाएगा ANC अगर आप ऑन करके चलाते हैं तो। साउंड क्वालिटी की बात करें तो गाइस यहाँ पे जो है माइक्रोफोन की टेस्टिंग कर लेते हैं। यहाँ पे जो है आपको मैं नॉर्मली सुनाने वाला हूँ एसी कंडीशन में, उसके बाद आपको मैं फैन ऑन करके सुनाऊंगा, फिर उसके बाद हम आउटडोर्स भी जाएंगे जहाँ पे आपको जो है ट्रैफिक में आपको सुनाऊंगा कि कितना साउंड आता है इसमें।
तो अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है boult audio के एयर एयर बेस सोल पॉड से। और गाइस यहाँ पे जो है सिर्फ और सिर्फ एसी चालू है, तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसा लग रहा है आपको इसका माइक्रोफोन, कैसे साउंड कर रहा है आपको इसका माइक्रोफोन। बाकी यहाँ पे जो है मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है, बैकग्राउंड नॉइज अगर आपको कुछ सुनाई दे रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। अगले रिकॉर्डिंग में यहाँ यहाँ पे फैन ऑन करने वाले हैं। तो अब जब मैंने फैन ऑन कर लिया ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि कितना जो है बैकग्राउंड नॉइस ये कैप्चर करता है इसका माइक्रोफोन, मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है वो सब आपको सुन करके जज करना है। बैकग्राउंड में कितना नॉइस आ रहा है वो सब आप सुन करके जज कर सकते हैं।
अभी भी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है boult audio के सोल पॉड से। आपको सुन करके जज करने की कैसे जो आपको माइक्रोफोन की क्वालिटी सुनने में आ रही है। बाकी यार आप यहाँ पे सुन करके जो जज कर ही सकते हैं कि बैकग्राउंड नॉइज और ट्रैफिक का आवाज़ कैसे आ रहा है। तो बाकी यार यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे सुन करके तो पता ही चल गया होगा।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो है आपको I P x five की रेटिंग देखने को मिलती है, साथ में आपको आपको ANC मिल जाएगा, एम्बिएंट मोड मिल जाएगा, साथ में आपको नॉर्मल मोड वगैरह भी मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ इसमें आपको गेमिंग मोड देखने को नहीं मिलता, तो ये चीज़ मुझे हल्की सी ख़राब लगी है। बाकी आप जो है इसे एज अ मोनोपॉड भी यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक ईयरबड अगर आपको यूज़ करना है तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये जो एक काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल सा फीचर है। बाकी यहाँ पे एज सच इसके अलावा और कोई फीचर नहीं है। बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की बात करते हैं। यहाँ पे बैटरी क्वांटिटी के बारे में मुझे नहीं पता है क्योंकि इन्होंने जो है बैटरी क्वांटिटी के बारे में कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं है। बट यहाँ पे इन्होंने कुछ चीज़ें क्लेम करी है, जैसे कि अगर आप इसमें विदाउट ANC चलाते तो आपको यहाँ पे छः घंटा ये बर्ड चल जाएंगे। अगर आप इन्हें जो है ANC के साथ चलाते तो आपका साढ़े चार घंटा चल जाएंगे। वहीं पे जो है ये पूरा यहाँ पे केस के साथ ट्वेंटी फोर आवर्स चल सकता है। तो ओवरऑल यहाँ पे क्लेम काफ़ी बढ़िया करा हुआ है। अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो है आराम से एक या फिर आराम से आधा दिन चल जाना चाहिए। वहीं पे आपको जो है चार्जिंग में इसमें USB type C का पोर्ट देखने को मिलता है। इसमें जो है एज सच कोई भी फास्ट चार्जिंग दिया हुआ नहीं है। इसको जो है फुल चार्ज करने के लिए यहाँ पे आपको आराम से एक से दो घंटे का टाइम लग जाएगा। कुछ इसके कॉन्स की बात करूँ तो गाइस इसमें जो है आपको ना ही गेमिंग मोड देखने को मिलता है और ना ही इसमें जो है कोई भी तरीके का इक्वलाइजर मोड दिया गया है। इसमें थोड़ा सा गेमिंग मोड देना चाहिए था मुझे ऐसा लगता है। बाकी यहाँ पे ए जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है, बट इसका एम्बियंट मोड जो है वो उतने अच्छे तरीके से वर्क नहीं करता है। साथ में इसमें जो है कोई भी तरीके का आपको फास्ट चार्जिंग दिया हुआ नहीं है। अगर मैं अपने वर्डिक्ट की बात करूँ तो गाइस आपको जो है इसे तीन हज़ार रुपये में बाई करना चाहिए या नहीं, तो यार मैं ये कहना चाहूँगा कि तीन हज़ार तीन सौ रुपये में आपको रियलमी के ईयरबड्स मिल जाएंगे, एयरबड्स टू, वो इससे ज़्यादा अच्छे हैं और इसमें जो है आपको गेमिंग मोड नहीं मिलता है, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। अगर आपको यहाँ पे गेमिंग करना है तो इसमें जो है गेमिंग नहीं हो पाएगी। बाकी इसकी साउंड क्वालिटी अच्छी है, अगर आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेस पसंद है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसमें कोई भी तरीके का रियलमी लिंक या फिर किसी भी ऐप का सपोर्ट नहीं है। ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। अगर आपको जो है ये टी डब्ल्यू एस पसंद आते हैं साउंड क्वालिटी के मामले में, जैसे कि मैंने कहा बेस अगर आपको ज़्यादा पसंद आते हैं तो आप इसे बाई कर सकते हैं। इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। नीचे डिस्क्रिप्शन में इस ईयरबड्स का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।
तो अभी अभी जो आवाज़ सुना वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है बोल्ट के सोल पॉड्स में। यहाँ पे जो है मैं आउटडोर्स में हूँ, तो आपको यहाँ पर सुन करके जज करना है कि कैसे इसमें साउंड क्वालिटी आपको सुनने में आ रही है। तो अभी अभी जो आवाज़ सुना वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है boult audio के सोल पॉड से। आपको यहाँ पर सुन करके जज करना है कि कैसे जो आपको माइक्रोफोन की क्वालिटी सुनने में आ रही है। बाकी यार आप यहाँ पे सुन करके जो जज कर ही सकते हैं कि बैकग्राउंड नॉइज़ और ट्रैफिक का आवाज़ कैसे आ रहा है। तो बाकी यार यहाँ पे जो है आपको यहाँ पर सुन करके तो पता ही चल गया होगा।